शुमाह पुरान की कथा में एक बात अपने पल्लू में बान कर लेकर जाना कि कोई तुम से कह दे कि मैं बैठा हूँ और तुमारा भंडार भर दूँगा मैं बैठा हूँ और तुमारा को खजाना ला कर दे दूँगा मैं बेठा हूँ जमीन खो दूँगा और हंडा निकाल कर दे दूँगा समझ लेना सब वेवकूब बना रहे हैं क्योंकि अपनी मेहनत का ही हमको मिलता है अपनी लगनता का ही अपने को मिलता है जितनी पढ़ाई कर सकते हो तो चोगनी पढ़ाई करो और जितना अच्छा कर्म कर सकते हो उतने कर्म के साथ आगे बढ़ो तो तुमारी मेहनत का भगवान तुमें चार गुना देता है अपनी मेहनत का अपने को चाहिए हमें दूसरे का धन नहीं चाहिए और भगवान से कह भी देना परमात्मा मुझे मेरी मेहनत का देना कभी मुका मिले तो एक बार शुमाहा पुराण के पंडाल में जाकर देखना ये पंडाल के अंदर बेटी हुई मेरी जीजीयों को, मेरी बेटीयों को, मेरे बेटाओं को देखियेगा कोई बिस्कूर देने भी आया न तो देकर चले गया तो ठीक कोई समोसा देने भी आया तो देकर चले गया तो ठीक उसके पीछे भागती नहीं है मेरी ये शिव फुरान की असली श्रोता संकर की कथा को असली श्रोता जो असली सुनने वाले हैं वो बाटने वालों के पीछे-पीछे नहीं भागते हैं, अपनी कथा में लगे रहते हैं, कोई आ गया, दे गया, खा लिया, रख लिया, वो अपनी जगाव को. और कई लोग ऐसे भी आते हैं, किवल ये सोचने के लिए आते हैं, कि चलो, वहाँ पर ये मिल जाएगा, बिस्कुट मिल जाएगा, पानी की बोटल मिल जाएगी, ये मिल जाएगा, असली सुरता, अपनी कथा की लगन का छोड़ता ही नहीं, पड़ा है. और प्रणाम है फरिदावाद वालों आपको, हरियाना की इस पवित्र भूमी के सभी भक्तों को नमन करता हूँ, जिनोंने यहाँ पर काजू और बदाम तक के पेखिट बड़बा दियो है. आपको प्रणाम करता हूँ, हरियाना वासियों को, फरिदावाद वालों को, दिल्ली वालों को, नुएडा वालों को, गुणगाओं वालों को, आसपास के सारे छेत्र वासियों को नमन करता हूँ, कि आप लोगों नहीं यहाँ, गुलाब जामून, रबडी, खीर, समोसा, कचोड़ी ऐसे कौन सी समगरी है बरात भी आये ना तो उसका तादर नहीं हो जितना तुम लोगों ने कर दिया भड़ी दावाद आले इतना अब तुमने इतना दिया है किसी को देख कर दिया है नहीं तुमने केवल सुन कर दिया है कि बाबा का कोई भक्त शंकर का कोई भक्त शिव पुरान की कथा सुनने के लिए आया है भक्त शिव का भक्त कोई कथा सुनने के लिए आया है तो आपने अपने भाव से उसको दे दिया तो वो भी तो फिर कमी रखेगा क्या वो भी तो सोचेगा कार्ति का मैना इत्ते प्रेम से तुने इन लोगों को दिया तो मैं तुझे देने में क्यों कमी रखूंगा मैं भी तो छप्तर फाड़ कर तुझको दूगा मेरे संकर भगवान अपनी गोधी में कार्ति के जी को रखे है मेरे संकर भगवान अपनी गोदी में स्वयम श्री गणेज जी को रखे हैं, मेरे संकर भगवान अपनी गोदी में असोक सुंदरी को रखे हैं, मेरे संकर भगवान अपने तन पर अपनी पांच बेटियों को भी धारन करकर रखे हैं, जया, विशहरा, शामली बारी, दव, त कर रखें मेरे शंकर भगवान सोयं माता जगजनी जग दंबा को अपने नसदीक में बिठा कर रखें मेरे शंकर भगवान धर्म किसा मरतता नहीं है कि तुम्हारा बाल बांका कर लिए तुम्हारी एक जूतता हो जाए उसको धन्यवाद को पहले के जमाने में लड़की की साधी करते थे ना तो बहुत बड़ा परिवार देखते थे क्योरी मेरी हरियाना की जीजियों सही की गलत है जमके तो बोलो जरा सही है ना पहले जब व्याव करते थे साधी करते थे तो बड़ा परिवार देखते थे कित्ती बुआ तो के चार पाच्छे बुआ हैं अच्छा हां कित्ते मामा के तीन चार मामा है चलो बहुत बड़ी है काका ससुर के पांच बहुत जोड़ी है लड़के के ताउ के तीन ताउ है बहुत बड़ी है मौसी चार मौसी चार मौसा है नाना नानी है परिवार है मामा काका बुआ सब को देखकर बड़ा परिवार देखकर बेटी का ब्याव करते थे क्यों करते थे, कि बेटी की जिंदगी में थोड़ा सा भी दुख आये ना, तो वो अपने दुख को किसी से कह दे, कहेगी ना, तो मन हलका हो जाएगा, मन हलका हो जाएगा ना, तो फिर वो गलत कदम नहीं उठाएगी, मरने की नहीं सोचेगी, किसी ना किसी को अपने दिल की बात तो कह देगी, इसलिए पहले के जमाने में बड़ा परिवार देखते थे बहुत बड़ा परिवार देखते थे, आज के जमाने में नया फेसा ना गया परिवार छोटा दिखा जाता है, कितने लोग हैं साथ ससूर रहेंगे लड़का रहेगा लड़के की एक बेहन रहेगी और लड़के का एक भाई रहेगा और राम इत्ता बड़ा परिवाद छोटा देखो फिर छोटा देखा कौन-कौन है साथ ससूर है लड़का है और लड़के की बेहन है और कोई नहीं अच्छा और देखो फिर देखा तो कहे केवल ससुर है लड़का है ना बेहन है ना सास है कहा बस यहीं पक्का कर दो क्योंकि इतने सारव को कौन जहलेगा बिचार श्युमापुराण की खत्था करती है बड़ा परिवार हमारे दुख को हमारी तकलीफों में मोबाइल कौन कौन चलाता है हाथ उटाओ जल्दी से सब चलाते हो वाटसप पर कितने गुरूप बने है तुमारे जम के बुलो जड़ा कितने गुरूप से तुम जुड़ी हुई हो दो से जुड़ी हो चार से छे से जितने लोग मोबाइल चलाते हैं जितने आस्ता चेनल पर सुन रहा हैं जितने फेस्बूक पर सुन रहा हैं जितने यूटूप पर जो सुन रहा हैं कताको जितने टीवी पर सुन रहा हैं और जितने इस पावन प्रागण में सुन रहा हैं मोबाइल चलाते हो, तुमारे मोबाइल में चार-पांच गूरूप तो जुड़े होंगे WhatsApp फे, Instagram पे भी लोग जुड़े होंगे मोबाइल में नंबर भी बहुत सारे होंगे फिर भी हम छोटे से छोटे नंबर लेले तो भी तुमारे mobile में लगवग-लगवग 1000 नंबर तो जुड़े ही होंगे वोलो सही है कि गलत है जम के वोलो जगा Instagram पे भी 200-500 लोग तो जुड़े होंगे Facebook पर भी लगवग-लगवग 2-400 लोग तो जुड़े होंगे वोलते जाव सही है कि गलत है YouTube पर भी तुमसे 2500 लोग जुड़े होंगे अब दिन भर तुमने समय दिया अपने मोबाइल को अपने WhatsApp के मित्रों को अपने Facebook के मित्रों को अपने Instagram के मित्रों को दिन भर समय दिया इसा करते करते 2022 चले गया 2023 चले गया और धीरे धीरे 2024 चले गया 2025 और मालूम पड़े एक दिन मालूम पड़े कोई अब चले गया एक्सिडेंट में तुम हास्पिटिल चले गया तो किसी तुमारे चाहने वाले ने WhatsApp पर डाल भी दिया कि श्रीमान का एक्सिडेंट हो गया है और उसको बहुत तकलीफ है बहुत कश्ट में है और WhatsApp पर डाल दिया अब जितने लोग तुमारे WhatsApp पर जुड़े जितने लोग तुमारे Instagram पर जुड़े थे जितने लोग तुमारे Facebook पर जुड़े थे जितने लोग तुमारे YouTube पर जुड़े थे उसमें से अगर पांच लोग भी तुमको हास्पिटिल में देखने आ जाए तुमारा दुख कम करने आ जाए तो बता देना जिसको तुमने सम संबढ़नें दिया तुम्हारी दुख कि ओढ़ी में तुम्हें ऊठाकर हास्पिटो भी वही ले लेकर जाएंगे और तुम्हें दिन राप एक वही ही करेंगे और समालेंगे।When in टुमहें कोई दूसरा नहीं समय लेना अपने परिवार को तुमने समय नहीं दिया दूसरे को समय दिया दूसरे को समय दिया उसने नहीं समाला पर परिवार के वित्ती को समय देते तो वो समान देते वो समान